नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल करियर पॉइंट पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए यहाँ पर सामान्य विज्ञान का पार्ट नंबर 73 लेकर आ गए हैं, जिसके अंदर टॉप 40 एमसीक्यू क्वेश्चन रखे गए हैं। दोस्तों डेली आपको यहाँ पर जनरल साइंस, general awareness और करंट अफेयर की वीडियो यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं, जो कि आपके किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं। जी फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ऑन करिए। जी फ्रेंड्स, हम आपको यहाँ पर डेली ऐसे ऐसी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रोवाइड करा रहे हैं। अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए और हमारे आंसर देने से पहले कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन का आंसर देते रहिए और प्रत्येक क्वेश्चन को जो है अपनी कॉपी के अंदर नोट करते चलिए, ताकि आपके खुद के क्वेश्चन संग्रह जो है आपके पास इकट्ठे हो जाएँ और आप लोगों को वीडियो देखने की बार बार जरूरत न पड़े। तो सभी क्वेश्चन को नोट करते चलिए और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए और हमें लास्ट में कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे। और अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखिए फ्रेंड्स, आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहता है। देखिए, स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहते हैं? जी क्या कहते हैं? चलिए देखिए, ट्यूबिकटोमी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएंगे। और पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है वैसेक्टोमी कहा जाता है दोस्तों, पुरुषों की नसबंदी को, और स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है ट्यूबेक्टोमी। अगला क्वेश्चन देखिए, वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रवण को कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं? चलिए देखिए, हार्मोन कहते हैं। ऑप्शन बी हार्मोन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य की विशालतम धमनी कौन सी है? जी कौन सी है? एओआर्टा। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, एओआर्टा। अगला क्वेश्चन देखिए, नाड़ी दर कहां से मापा जाता है? जी नाड़ी दर को कहां से मापा जाता है? चलिए देखिए, धमनी से। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, धमनी। अगला क्वेश्चन देखिए, एक वयस्क में रक्त का औसत आयतन कितना होता है? कितना होता है? पाँच से छह लीटर। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, पाँच से छह लीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? जी कहाँ पर होता है? बिल्कुल फ्रेंड्स, सभी के अंदर होता है, फेफड़ा, यकृत और किडनी, सभी के अंदर जो है रक्त का शुद्धिकरण होता है। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता है। मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? इक्थियोलॉजी। ऑप्शन सी इक्थियोलॉजी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? किसका अध्ययन होता है? देखिएगा, पक्षियों का अध्ययन होता है ऑर्निथोलॉजी में। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, पक्षी। अगला क्वेश्चन देखिए, हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? देखिएगा, ऊतक से। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ऊतक। अगला क्वेश्चन देखिए, घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? बताइएगा कमेंट करके, घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? जी बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स, क्या कहलाता है? ट्रेमेटोलॉजी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, ट्रेमेटोलॉजी। अगला क्वेश्चन देखिए, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? देखिए क्या कहलाता है? ऑन्कोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी ऑन्कोलॉजी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वंशागति के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? जी क्या कहते हैं? देखिएगा, अनुवांशिकी कहते हैं। ऑप्शन सी अनुवांशिकी सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, तितलियों का अध्ययन कहलाता है। तितलियों का अध्ययन क्या कहलाता है बताइएगा? लेपिडोप्टेरोलॉजी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अनाज वाले पौधे किस कुल से संबंधित है बताइएगा? किससे हैं? ग्रेमिनी से। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, ग्रेमिनी। नेक्स्ट देखिए, गेहूं के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है? चलिए देखिए क्या है, ट्रिटिकम एस्टिवम। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दलहनी पौधे संबंधित हैं। दलहनी पौधे किससे संबंधित हैं? देखिएगा ग्रेमिनी से। Option D, sorry friend sorry, देखिएगा लेग्यूमिनोसी से है। दलहनी पौधे जो है लेग्यूमिनोसी से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिएगा फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे बड़ा कुल है, सबसे बड़ा कुल कौन सा है? देखिएगा कौन सा है? कंपोजिटी। ऑप्शन डी कंपोजिटी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, मूंगफली का वानस्पतिक नाम होता है। मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या होता है? देखिएगा एरेक्सी हाइपोजिया। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, चाय के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या होता है? क्या नाम होता है? थिया साइनेंसिस। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? मानव शरीर में जल की मात्रा होती है कितनी होती है? 80%। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, 80%। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य का सामान्य तापक्रम कितना होता है?
कितना होता है? 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर आपसे सेल्सियस में पूछ लिया जाए तो फ्रेंड्स 37 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, ठीक है। अगर फ़ारेनहाइट स्केल में पूछा जाए तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में पूछा जाए 37 डिग्री सेल्सियस आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में आहार मुख्यतः पचता है, भोजन जो है कहाँ पर पचता है? देखिएगा छोटी आंत में। और स्टार्ट जो है मुंह से प्रारंभ होता है, भोजन का पचना जो है मुंह से प्रारंभ होता है और छोटी आंत में जाकर पचता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? कमेंट करके आंसर दीजिए, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? देखिए किससे? पालक से। ऑप्शन बी पालक आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिएगा फ्रेंड्स, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? कौन सा है? ऑक्सीजन। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो किसका होता है फ्रेंड्स? कार्बोहाइड्रेट का। ऑप्शन बी कार्बोहाइड्रेट आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? किसमें होता है? मुंह से प्रारंभ होता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो कौन सी होती है शरीर में सबसे बड़ी हड्डी? फीमर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, फीमर। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा होता है? तो कौन सा होता है फ्रेंड्स आंतरिक अंग? देखिएगा यकृत। ऑप्शन बी यकृत आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? देखिए पर मस्तिष्क होता है सबसे बड़ा भाग। ऑप्शन सी पर मस्तिष्क आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? देखिए तंत्रिका तंत्र। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, तंत्रिका तंत्र यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में उरोस्थि को कहाँ पर पाएंगे? उरोस्थि कहाँ पर होती है? छाती में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्थेल्मिक संबंधित है, किससे संबंधित होता है? देखिएगा आंखों से। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? बताइएगा कितना होता है? 7.4। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 7.4 होता है मानव रक्त का पीएच मान। अगला क्वेश्चन देखिए, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? तो कौन सा रोग होता है इंसुलिन की कमी से? डायबिटीज। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? तो मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? देखिएगा छः होता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, छः। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी सॉरी सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है कौन सी? चलिए देखिए, स्टेपीज। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, इंसुलिन स्रावित होता है, इंसुलिन किससे स्रावित होता है? देखिएगा अग्नाशय में। ऑप्शन ए अग्नाशय आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, लाल रक्त का निर्माण होता है, लाल रक्त का निर्माण किसमें होता है? देखिएगा फ्रेंड्स, किसमें होता है? अस्थि मज्जा में। ऑप्शन ए अस्थि मज्जा आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, हीलियम की खोज किसने की थी? बताइएगा, हीलियम की खोज किसने की थी? लोकेयर ने। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, लोकेयर। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी का आंसर आना चाहिए कमेंट बॉक्स में। पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? तो किसने किया था पारद थर्मामीटर का आविष्कार? चलिए देखिए, फ़ारेनहाइट ने किया था। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे General Science के फोर्टी क्वेश्चन जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोग इन क्वेश्चन को अच्छे से कर लेते हैं तो आप अपने एग्जाम को अच्छे स्कोर के साथ क्रैक कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और सभी वीडियो को अपना एक एक लाइक और एक शेयर अपने दोस्तों के साथ कर देना, ताकि वो भी अपने एग्जाम के यहाँ पर तैयारी कर सकें। फ्रेंड्स हमें कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।